देखा जाए सब्बीर खान की बात की जाए तो सब्बीर खान का जो चेहरा है या वो नाम है काफ़ी फेमस इसलिए है क्योंकि आप अपने दिल में बात रखते नहीं है, जो सच है उसको आप तुरंत बोल देते हैं, चाहे सामने वाले को बुरा लगे चाहे अच्छा लगे। और हमने भी कई बार आपका इंटरव्यू किया और आपने इस तरह का जवाब दिया है, या मौजूदा नगर सेवक हो या पुराने नगर सेवक हो या किसी ने भी गलत किया हो, आप किसी बात को छुपाते नहीं हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस वक्त जो मौजूदा जो हालत है इस वार्ड क्रमांक 148 जो नया बना है, क्या इसका समीकरण है, किस तरह इस नज़रिए से आप देखते हैं? नमस्कार, आप सभी दर्शकों का CEN NEWS channel में स्वागत है। इस वक्त मौजूद है Mumbai का सबसे पहला वार्ड यानी आखिरी वार्ड, इसे कहा जाता है ट्रॉम्बे चीता कैंप। वार्ड क्रमांक 141, 148 हो गया अभी नया जो वार्ड बना है, लेकिन यह वार्ड इस वक्त जनरल महिला हो चुका है। अब देखना ये है कि कितने उम्मीदवार अपनी नसीब आजमाते हैं या किसे चीता कैंप की जनता चुनकर देती है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि चीता कैंप का कुछ जो पार्ट था वो, अ, मानपुर महाराष्ट्र नगर के अंदर था, उसका जो, अ, चीता कैंप का जो पार्ट वहाँ था वो पार्ट कट के अभी चीता कैंप में जुड़ गया है। दूसरा जो पार्ट था पहली पाड़ा और ट्रॉम्बे विभाग जो, अ, कोली गाँव है, वो, अ, वार्ड जो है इस वार्ड से चीता कैंप से कट चुका है। हालांकि एक छोटा वार्ड लेकिन जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। हालांकि यहाँ पर लोगों की समस्या भी सबसे ज़्यादा होती है और उस समस्याओं का निवारण भी करना बहुत ज़रूरी होता है। हालांकि महाराष्ट्र सरकार ने कई प्रोजेक्ट यहाँ पर लॉन्च किए हैं, अ, Mumbai महानगर पालिका के माध्यम से भी कई प्रोजेक्ट, अ, यहाँ पर चल रहे हैं, लेकिन देखना यह है कि आने वाला Mumbai महानगर पालिका में कौन बाजी मारता है। लेकिन आज हम ऐसे एक खास व्यक्ति से आपको रूबरू कराने जा रहे हैं जिन्हें आप पहले भी CEN NEWS channel के माध्यम से देख, देख चुके हैं और सुन चुके हैं। उनका नाम है सब्बीर खान। और सब्बीर खान जी, क्या कहना चाहेंगे, Mumbai की जो राजनीति है और जो इस वक्त का माहौल बना हुआ है, काफ़ी चर्चा का विषय है। मौजूदा विधायक की बात करें या इस वार्ड की बात करें या अणुशक्ति नगर विधानसभा की बात करें, तो आपने भी कुछ, अ, साल भर लगभग हो चुके, आपने भी कांग्रेस पार्टी में प्रवेश किया अपने धर्मपत्नी के साथ, आपके साथ हजारों की संख्या में कार्यकर्ताओं ने कांग्रेस पार्टी का दामन थामा था, क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले मैं आपके चैनल के सभी दर्शकों को मैं सलाम करता हूँ। देखिए, राजकारण तो अभी दिन बे दिन है ना बदलते जा रही है। पूरे चीता कैंप की बात नहीं कर रहे, पूरे बॉम्बे और महाराष्ट्र की राजकारण अब बदलते जा रहा है। जहाँ तक अणुशक्ति नगर, जहाँ तक अणुशक्ति नगर की बात है कि यहाँ पे राजकारण का कैसा है कि एक अलग ही माहौल हो गया है। अ, मतलब हमारे एमएलए साहब के नहीं रहते हुए है ना कि एकदम पूरा माहौल चेंज सा हो गया है। तो मतलब अंधकार वाला माहौल जैसा रहता है ना वैसा है। तो इसमें अभी कैसे निकलने का और क्या क्या करने का, ये तो अभी आने वाले कॉरपोरेशन के इलेक्शन में वापिस है जैसा कि बात चालू है कि महाविकास आघाड़ी बन रही है। महाविकास आघाड़ी बनने के बाद में किसके किसके कोटे में कौन सी कौन सी सीट जाती है, उसके बाद में है ना राजकारण के ऊपर अपन विस्तार से चर्चा करेंगे।
लेकिन अगर देखा जाए सब्बीर खान की बात की जाए तो सब्बीर खान का जो चेहरा है या वो नाम है काफ़ी फेमस इसलिए क्योंकि आप अपने दिल में बात रखते नहीं है, जो सच है उसको आप तुरंत बोल देते हैं, चाहे सामने वाले को बुरा लगे चाहे अच्छा लगे।
हाँ। अच्छा बराबर।
और हमने भी कई बार आपका इंटरव्यू किया और आपने इस तरह का जवाब दिया है, या मौजूदा नगर सेवक हो या पुराने नगर सेवक हो या किसी ने भी गलत किया हो, आप किसी बात को छुपाते नहीं है। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस वक्त जो मौजूदा जो हालत है इस वार्ड क्रमांक 148 जो नया बना है, क्या इसका समीकरण है, किस तरह इस नज़रिए से आप देखते हैं इसे?
देखिए, जो वार्ड आज 148 बना है ये बहुत अच्छा वार्ड बना है। पहला ऐसा था कि आधा हिस्सा चीता कैम्प चीता कैम्प का आधा हिस्सा महाराष्ट्र नगर में जाता था और अठारह तकरीबन पंद्रह सोलह बूथ, और जो ट्रॉम्बे पालीपाड़ा का जो ट्रॉम्बे और पालीपाड़ा का जो सात बूथ है वो चीता कैम्प के आधे हिस्से में आता था। तो उससे ना तकलीफ़ क्या होती थी कि महाराष्ट्र नगर का नगर सेवक चीता कैम्प में के जो हिस्सा है ना, मतलब ये थोड़ा भेदभाव होता था और वहाँ पे काम बराबर नहीं हो पाता था। उसी तरह से यहाँ का जो आधा, यहाँ का जो हिस्सा है वो ट्रॉम्बे में जुड़ने की वजह से यहाँ का नगर सेवक वहाँ का काम नहीं करना कर पाता था। लेकिन ये अभी अच्छा हो गया कि ये इलाका पूरा एक हो गया है और पूरा ये सेक्टर मतलब पूरा एंटायर चीता कैम्प ही एक हो गया, तो इस पर काम करने में मज़ा आएगा। और जो भी काम करने का है, क्योंकि जो नगर सेवक यहाँ से चुन के आएगा वो यहाँ का रहेगा और अच्छे से काम कर सकता है और जैसा चाहिए वैसा काम कर सकता है। तो इससे क्या होगा कि इलाके का थोड़ा डेवलपमेंट होगा।
अच्छा, चीता कैम्प है बहुत छोटा वार्ड, लेकिन जनसंख्या के मामले में देखा जाए तो काफ़ी बड़ा है।
हाँ, अभी हम लोग जो रिकॉर्ड देख रहे हैं कि दिखता, जब प्लान देखते हैं तो सबसे छोटा वार्ड ये दिखता है, पूरे एमिस्ट वार्ड में सबसे छोटा वार्ड ये दिखता है। लेकिन खुशी की बात है कि सबसे ज़्यादा वोटर्स यहाँ पे है। मतलब वोटर्स में है ना six sixty one thousand voters का कुछ है ना लिस्ट आया है कि इतने वोटर्स है। तो मतलब छोटा वार्ड वोटर्स ज़्यादा है, यानी कि घना घना वार्ड है ये। काम बहुत करना पड़ेगा और आज तक तो कुछ नहीं हुआ है, बहुत कुछ करना है और बहुत कुछ मतलब करेंगे तो ही कुछ दिखेगा।
अच्छा, मेरे मन में एक सवाल है, आपने एक कहावत सुनी होगी कि डूबती हुई नाव को तिनके का सहारा। तो जब कांग्रेस पार्टी के हिसाब से देखा जाए तो लोग इस वक्त डूबते हुए नैया के हिसाब से देख रहे हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के ना ज़्यादा विधायक है, ना ज़्यादा सांसद है, ना ज़्यादा नगर सेवक है। फिर भी ऐसे हालात में आपने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन किया और एक डूबती हुई नैया, मतलब एक डूबती हुई पार्टी को आप सहारा दे रहे हैं या उनके साथ आप कंधे से कंधा मिला के चलने की कोशिश करें, क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, कांग्रेस कांग्रेस है ना इस देश की सबसे बड़ी पार्टी है, सबसे बड़ी जूनी पार्टी है, इसका एक इतिहास है, आज़ादी से लेकर आज तक का इतिहास है कि कांग्रेस सबसे बड़ी कांग्रेस डूबना डूबने की बात मतलब गलत बात है कि कांग्रेस को डुबाने वाले हैं ना, मतलब सत्तर पचहत्तर साल में देखे कि कांग्रेस को डुबाने वाले खुद डूब गए, तो कांग्रेस को डूबने वाली चीज़ नहीं है। हाँ ठीक है कि चीता कैंप में कांग्रेस का ज़्यादा बेस नहीं था, लेकिन चीता कैंप में कांग्रेस के कार्यकर्ता कम है। क्यों कम है? क्योंकि यहाँ के जो कार्यकर्ता थे उतने दिल से काम नहीं किए कि लोगों को उनके तरफ जोड़ने का, लेकिन कांग्रेस के वोटर्स ज़्यादा है, समझे?
नहीं, मैंने ये भी देखा कि कांग्रेस के आप बोल रहे कार्यकर्ता कम है, लेकिन आपके जो साल भर के प्रवेश के बाद, मैंने तो आज कई जगह घूमा है, लोगों से बात किया है, तो कांग्रेस का माहौल और कांग्रेस के कार्यकर्ता ज़्यादा दिखते हैं।
हाँ अभी ना, हाँ तो अभी क्या था कि हम लोग है ना, ठीक है ना, कांग्रेस के जुने लोग थे, जितने लोग थे उतने थे।
हाँ,
उसके बाद में अभी जो मेरे साथ आए या मेरे लोग आए या मैं और किसी को, मतलब बहुत सारे लोग थे ना जिसको कोई इंटरेस्ट नहीं था, उनको भी अपन ने बोला कि साथ में काम करो और सब जुड़ते गए, तो अभी दिख रहे और दिखेंगे। और तुमको मालूम है कि डिजिटल मेंबरशिप का अभी ये था, तो कितने मेंबर बने, हमने हमारे तरफ से बनाया और दूसरे लोगों ने मतलब इतना बनाया। मेरे ख्याल से जितने डिजिटल मेंबर में जितने लोग मेंबर बने ना, उतने लोग वोट देंगे तो कांग्रेस का नगर सेवक आराम से चुन के आ जाएगा यहाँ पे
मतलब इस बार इस वार्ड क्रमांक 148 में नगर सेवक कांग्रेस पार्टी का होगा और जीत के आएगा।
इंशाल्लाह, पक्का हंड्रेड, इंशाल्लाह बोलता हूँ, हंड्रेड परसेंट यहाँ से कांग्रेस का नगर सेवक इस टाइम चुन के आएगा।
सब्बीर भाई चाहे तो फिर उसको आना ही आना है।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखो कैसा मालूम है कि हमारे चाहने नहीं चाहने से कुछ नहीं होता है। पाँच साल, जिस दिन 2017 में इलेक्शन का रिजल्ट लगा, दूसरे दिन से हमने लोगों के बीच में काम करना शुरू किया। दूसरे दिन से दिन रात एक करके काम करे और पाँच साल लोगों के बीच में रह के काम करे। फर्स्ट टाइम ऐसा है कि हारने के बाद में भी हमने ईमानदारी से लोगों के बीच में काम किया। जो जो वादा हमने इलेक्शन के टाइम किए थे, हारने के बाद में उसको पूरा करने की कोशिश की।
अच्छा सब्बीर भाई, यहाँ रोकूंगा यहाँ पे। पाँच साल की बात जो आप कर रहे हैं कि मैं तो कर लगभग इस आपके इस वार्ड में लगभग दस साल से स्टोरी करते आ रहा हूँ। हर दो तीन महीने में, छः महीने में कुछ ना कुछ यहाँ पे स्टोरी करते हैं और आपको हम लोग बार बार देखते हैं कि आप पब्लिक के बीच, जनता के बीच होते हैं, तो आपका चुनाव लड़ना या आपके फैमिली से कोई चुनाव लड़ना स्वाभाविक है, क्योंकि आपने लोगों के लिए काम किया है, आप लोगों के साथ चौबीस घंटा जुड़े हैं।
लेकिन बरसाती जो मेढक हैं, <laughs> जैसे चुनाव आया तो लगे टाँव टाँव टर टर करने, इन इनके लिए क्या आप सुझाव देंगे?
नहीं नहीं, देखो चुनाव हिंदुस्तान का जो संविधान है उसमें किसी हर हर लोगों को इलेक्शन लड़ने का अधिकार है।
लेकिन अधिकार तो ये भी है कि सबकी सेवा भी तो लोग उतना ही करें।
नहीं नहीं, वो ठीक है ना, कौन करता है? जीत के आने के बाद में जीत के आने वाला नहीं करता है तो फिर नए लोग हैं ना, नए लोग को भी सबको तो रहता है ना कि हम लोग कुछ करेंगे। इनको ये नहीं पता है कि कॉरपोरेशन है ना एक बहुत बड़ी टेढ़ी खिचड़ी है, वो उसको समझने के लिए ना कम से कम कम से कम पाँच साल चला जाता। जीत के आने के बाद में है ना वो कॉरपोरेशन के कितने दरवाजे हैं ना वो देखने के लिए ना पाँच साल चले जाते हैं। तो ठीक है, सबको लगता है कि बहुत आसान तरीका है। यहाँ पे कहता है कि दो चीज़ है, एक इलेक्शन मतलब एक कॉरपोरेशन का इलेक्शन लड़ते हैं कि हम लोग कुछ कमाएंगे और दूसरे का मकसद होता है कुछ काम करेंगे, बराबर है। तो वो फर्क इनको सबको क्या लगता मालूम है क्या, ये जो बरसाती मेंढक जो बोलते हैं ना आप, इनको क्या लगता है कि कॉरपोरेशन बोले तो है ना नोट छापने की मशीन है, अलाउद्दीन का चेहरा के घसो और सब चीज़ मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत टेढ़ी खिचड़ी है वो कॉरपोरेशन का नगर
आप भी मनोनीत नगर सेवक थे तो आपने सब देखा है।
हाँ, नहीं, मनोनीत नगर सेवक थे, उसके पहले आप पाँच साल एमएलए थे। अ, हर मतलब मैं तो एक्टिवली हूँ, मैं, मैं तो पंद्रह बीस साल से तो एक्टिव हूँ ना, मैं तो देखता हूँ। कॉरपोरेशन और नगर सेवक लोखंड के चने चबाने के जैसा है, सबको लगता है बहुत आसान है। वो जब वो, वो लड्डू है ना जब हाथ में मिलता है ना तो मालूम पड़ता है कि क्या है करके।
हाँ, नगर सेवक आएंगे तो अधिकारी बोलते हैं यस सर काम हो जाएगा, लेकिन वो पंद्रह दिन तक काम होता नहीं।
हाँ, बेचारे ऐसा होता है ना कि बाद में है ना नगर सेवक को जाके सर मारना पड़ता है दीवार पे कि मेरा कोई सुनता नहीं है, मतलब ऐसी हालत है। नहीं, कॉरपोरेशन हकीकत में है ना टेढ़ी खिचड़ी है। क्यों? क्योंकि देखो कॉरपोरेशन एक B M C M, M C G M ही एक ऐसा है, ये है ना कि उनकी एक अलग से कानून है, अलग से किताब है, नहीं समझे? तो सब ठीक है। अधिकारी तो कहता है कि वहाँ पे देखो बीएमसी के अधिकारी को क्यों क्या पैसा किस चीज़ का मिलता है, काम करने का नहीं मिलता है, सब लोग काम करते हैं, उनको लोगों को बेवकूफ़ बनाने का पगार मिलता है तो लोग मन करते हैं। और हमारे जैसे को बेवकूफ़ बनाए तो उनको मालूम है क्या होता है, उस जिसके लिए तो मैं <laughs> बहुत फेमस हूँ, जिस चीज़ के लिए काम करो या तो फिर मैं मेरे भाषा में बात करके काम करूँ।
फेमस है, अच्छा अच्छा, मैं जानना चाहूँगा आपसे, बोलना नहीं चाहिए इस विषय पे, आपने पार्टी को मजबूत करने का बीड़ा उठाया और हज़ारों लोग आपके माध्यम से जुड़ रहे हैं कांग्रेस पार्टी में। आपने कई सभा भी रखा था, रैली भी रखा था, हमने वो कवर किया। अब कुछ लोगों का दावा है कि हमें भी टिकट चाहिए, ठीक है, उनका मांगने का हक है, लेकिन कुछ काम भी तो होना चाहिए पब्लिक के बीच में उनका।
नहीं नहीं, सबको लगता है और पार्टी, कांग्रेस पार्टी है ना, बहुत बड़ी दिल वाली पार्टी है, बहुत बहुत सारे लोगों को बर्दाश्त भी करती है। सबको अपना अपना अधिकार है टिकट मांगने का और सब लोग टिकट मांगना चाहिए। और मैं तो मेरे कम से कम मेरे वार्ड के सारे जितने टिकट के दावेदार हैं उनसे गुजारिश करूंगा कि ज़ोर से टिकट मांगो, दिल से मांगो, पूरी ताकत से मांगो। और पार्टी में, पार्टी के लोग भी तो थोड़ा सेंस रखते हैं कि कौन काम करेगा। और चुनाव का जो रणनीति होता है ना, उसके अंदर सिर्फ एक ही क्राइटेरिया रहता है कि कौन सीट जीतेगा, जो जीतने वाला रहेगा उसको टिकट मिलेगा। पार्टी डिसाइड करेगी, पार्टी के साथ हम
नहीं, सूत्रों के हवाले तो हमें ऐसा भी पता लगा है कि कुछ ऐसे लोग हैं जो कुछ ऐसे आरोपियों के साथ काम करते हैं जो आज जेल में हैं। आपने आर आर पांडियन का नाम सुना ही होगा, फ़ोन आ रहा है किसी का, आर आर पांडियन का नाम सुना होगा, तो उनके साथ मिलके इस तरह काम करना तो पब्लिक का भला क्या करेंगे जो पब्लिक का पैसा लूट रहे हैं।
नहीं नहीं, देखो मैंने आपको पहला क्या बताया, कॉरपोरेशन और राजकारण, लोगों ने ना इसको एक धंधा बना दिया है। लोग क्या सोचते हैं कि ये बहुत इजी मनी है, नोट छापने की मशीन है, ऐसा कुछ नहीं है। वो अपने ऊपर है कि हमने राजकारण को किस तरह से लेना चाहिए। आज हम लोग है ना कितना टाइम देते हैं हर चीज़ में है ना, हम मिलते हैं ना लोगों को, पाँच साल मिले, जीतने वाला नहीं मिलेगा लेकिन हम मिल जाते हैं, तो वो अपने दिल के ऊपर रहता है। और ये बोलता हूँ ना कि राजकारण को आज है ना ऐसे लोगों ने बदनाम कर दिया कि उन्होंने कहता है कि अपने को पुलिस से बचने का है, केस से बचने का है, सारे चीज़ से बचने का, तो राजकारण का वो लोग सहारा लेते हैं। और अब हमारा कहता है कि एक मतलब एक ये है, क्या बोलते हैं उसको, मस्ती है कि नहीं काम करते रहने का, करते रहने का। आज काम किया, मेरा हॉस्पिटल जिस जगह पे है ना उस जगह पे लोग पहला नहीं जाते थे, चल नहीं सकते थे, आज उस जगह पे है ना लोग मस्त में घूमते, बच्चे खेलते कूदते। क्यों मालूम है कि हमने वहाँ पे मेहनत किया तो साफ सफाई हुई। तो ऐसा करेंगे तो हर पूरा इलाका साफ होगा। तो ये नज़रिया है कि कौन राजकारण को किस एंगल से लेता है।
तो चीता कैंप एक ऐसा वार्ड भी है कि मैं देख रहा हूँ कि जिसका चीता कैंप से कुछ लेना देना नहीं, दूर दूर का वास्ता नहीं है, फिर भी वो आके बाम्बू गाड़े हैं, मतलब अपना झंडा ऊंचा रख करने की तैयारी में। ऐसे लोगों को क्या करेंगे, ना यहाँ रहते हैं ना इस वार्ड से कुछ लेना देना है, लेकिन बोलते हैं ना कि आप बैल मुझे मार, वो वाली कहावत कहावत है।
नहीं, चीता कैंप के लोगों का दिल बहुत बड़ा है, सबको बर्दाश्त करते हैं। और, और सबको कैसा लगता है कि चीता कैंप के लोग बेवकूफ़ हैं, चीता कैंप के लोग बेवकूफ़ हैं, हम लोग कैसे भी आके लोगों को बेवकूफ़ बनाएंगे और लोग मान जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। चीता कैंप के लोग उसी को वोट देते हैं, आज से नहीं 92 से देते हैं जो उनके बीच में रहता है, समझे कि नहीं। और कुछ चमचों को लेके, कुछ दलालों को लेके अगर घूमने के बाद में अगर उनके भरोसे पे अगर वो सोचेंगे, कोई भी सोचता है कि हम लोग लोगों को बेवकूफ़ बना के वोट लेंगे, तो लोगों को वो बेवकूफ़ बनाते हैं कि लोग उनको बेवकूफ़ बनाते बनाते हैं आने वाले इलेक्शन में और इलेक्शन के रिजल्ट से पता चलेगा।
क्या कहेंगे चीता कैंप के लोगों से, क्या अपील करना चाहेंगे? और एक सवाल याद आ गया मुझे कि मानसून आ रहा है और लगभग चीता कैंप का जो इलाका वो समुद्र का किनारा है किनारा है, तो बड़े बड़े नाले यहाँ पर, उसकी सफाई या साफ़ सुथरा होने के लिए इसके लिए किस तरह का फॉलोअप करें?
देखो, मैं जहाँ तक मानसून की बात है और गटर की बात है तो मैं क्लियर कट बोलता हूँ कि गट नाला जिस तरह से साफ़ होना चाहिए था नहीं हुआ। मतलब मैं तो बोलता ना कि बीस से परसेंट परसेंट नाला ही साफ़ हुआ, बाकी का नहीं हुआ, वो तो ठीक है। और ये तो बीएमसी का एक दस्तूर है ना कि जब पहली बारिश आती है, ज़ोर से बारिश आती है तो सारा बह के है ना समुंदर में निकल जाता है, फिर नाला साफ़ हो जाता है। लेकिन जैसा साफ़ होना चाहिए था वैसा नहीं हुआ। और जो जिम्मेदार लोग हैं उन्होंने अभी हमने भी बात किया, साफ़ कराने की कोशिश की, बहुत सारे नाले नए बने हैं तो वो तो ठीक है। जो जूने नाले हैं जिसको कॉरपोरेशन मतलब जिसको काम अभी होना चाहिए था लेकिन किसी वजह से लेट हुआ, तो वो नाले तो भरेंगे ही, और भरने के बाद में फिर देखेंगे।
क्या लोगों से अपील करेंगे चीता कैंप के रहवासियों से, क्योंकि यहाँ के लोगों का दिल बहुत बड़ा है, क्या कहेंगे सभी से?
चीता कैंप के लोगों का दिल वाकई में बहुत बड़ा है, लेकिन मैं आपके चैनल के माध्यम से एक ही लोगों से दरख्वास्त करूंगा, वो भी हाथ जोड़ के दरख्वास्त करूंगा कि ठीक है, इलेक्शन तो आते हैं और जाएंगे, एक बहुत सारे लोग खड़े होंगे, बराबर है, मगर आपके फ़ायदे का कौन उम्मीदवार है, आपका काम कौन करके देता है, आपको दिन रात कौन मिलेगा, किसको बीएमसी की नॉलेज है, कौन अधिकारियों से काम करा के लेगा, वैसे लोगों को तुमने चुन के देना चाहिए, ना ही कि आपने धर्म के नाम पे या जज्बात में आके बहुत सारे इश्यूज होते हैं ना कि वो सारे चीज़ों के ऊपर, उससे क्या होता है मालूम क्या, कुछ नहीं होता, तुम्हारा पाँच साल बर्बाद होता है। और वो नहीं करने के लिए आपने किसको वोट दो नहीं बोलना, लेकिन आपका फायदा किस में है, कौन तुम्हारा काम करेगा, कौन तुम्हारे बीच में रहेगा, वैसे आदमी को तुम चुन के दो। यही मेरा है ना पूरे चीता कैंप के लोगों से है ना एक ही अपील है।
जी हाँ, सब्बीर खान जी को आप देख रहे थे कि उन्होंने किस तरह पूरे मसले पर चर्चा किया, सभी सवालों का जवाब दिया और आने वाले जो Mumbai महानगर पालिका है चुनाव, उसमें किस तरह की तैयारी है, किस तरह की रणनीति है, कांग्रेस पार्टी कितने सीटों पर लड़ सकती है, कांग्रेस पार्टी कौन से उम्मीदवार हो सकता है, ये सब चीज़ें हमने चर्चा की है। और चीता कैंप के आवाम से, यहाँ के लोगों से मैं भी अपील करना चाहता हूँ कि आप अपना कैंडिडेट, सही कैंडिडेट को चुनें जो आपके बीच रहने वाला हो, जो आपके लिए हर चौबीसों घंटे खड़ा रहने वाला हो, जो आपका काम एक फ़ोन पे करके देने वाला हो, ऐसे उम्मीदवार को चुने और ऐसे उम्मीदवार के साथ खड़े रहें, किसी और के बहकावे में ना जाएं। कैमरामैन प्रवीण के साथ Raj Pandey, CEN NEWS, Mumbai.
देखा जाए सब्बीर खान की बात की जाए तो सब्बीर खान का जो चेहरा है या वो नाम है काफ़ी फेमस इसलिए क्योंकि आप अपने दिल में बात रखते नहीं है, जो सच है उसको आप तुरंत बोल देते हैं, चाहे सामने वाले को बुरा लगे चाहे अच्छा लगे। और हमने भी कई बार आपका इंटरव्यू किया और आपने इस तरह का जवाब दिया है, या मौजूदा नगर सेवक हो या पुराने नगर सेवक हो या किसी ने भी गलत किया हो, आप किसी बात को छुपाते नहीं हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस वक्त जो मौजूदा जो हालत है इस वार्ड क्रमांक 148 जो नया बना है, क्या इसका समीकरण है, किस तरह इस नज़रिए से आप देखते हैं?
CEN NEWS देश प्रदेश की ताजा तरीन खबरों के लिए CEN NEWS को सब्सक्राइब करें और रहें पल पल की खबर से हर पल बाखबर।